वो सिर्फ ट्रैवल कर सकते हैं पाकिसान ने भी यही कर दिया सेना आपका प्रोडम पेशल टू वर्सिस टू हो पर आज चारों एक तरफ ही है यह कौम का मसला है कौम ने कठा होना है कौम ने खड़े होना है और दिखाना है कि हम कठे हैं हम तुम्हें रद्यमल दे सकते हैं और हम तुमसे को मांग के नहीं खाते हैं वो चले गए बाग जब तुम हमें धिया करते थे हमने कर्द लिया है कर्द वापस कर देंगे हमने को तुमसे इम्दाद नहीं ली कर्दा लिया है और कर्द वापस देते हैं इसमें कहा लिका है और दैशतगर्दी की जंग में सबसे पर बेद नुशरफ दौर में हाव हमेलाइगे के करनल जोजफ करनल जोजफ के मामले पर आम अप खड़ा जाए आप उसको जितना टाइट करेंगे अमरीका उतना फ्लाइट हो जाएंगे अमरीका के अंदर इतनी जुरत नहीं है कि वह करनल जोजफ को जरा सी भी मुगरम वा जोजब उन पर क्या वह बिल्कुल ऐसे ता जैसे कि जल रहे हो गरम-गरम कोईले के उपर यह लात है उनके बात यह कि हमारे उस हैनक कानी ना ना हो कोई कि वहां जावीज़ देके तर भीटा रहे और वह देश्यत करती हां आते रहे हमने एक चीज बहुत अची की थी है अमरीका ने मैं जिस तरह ग्रिल करके वीज़ देते है ना मुझे ववक्त यहाद में वीज़ ले लेगा है मेरे साथ वाले जो बूत है उसके बहुत बहुत पर इंड़स्याड पैठा था वो कैदा हम अपनी बिजली खुद बनाते हैं आरे इतने मशूर है जाना क्यों क्या करना हम तुमने वहाँ जाके उसको भी जवाब नहीं आ रहा था हम इतना ही टाइट इंटर्व्यू करें हमने क्यों एरपोर्ट पे वीजा रखा हुआ है कि आप तिजारती कोई आपको वीजार में देदेंगे नहीं वीजा उसी तरह गिरिल करके दो जिस तरह हमें दिया जाता है देखे सब सीधे हो जाएंगे बगारी साब मकबुजा कश्मीर की बाती रे लीजे भारत के साथ मिलकर अमेरिका ने क्या किया पाकिस्तान को तुछ भी सुनाने के लिए यहां भी कुछ भी कहने के लिए मौका आट से नहीं जाने देता है देखिए पर अमरीका जो बहुत बड़ा चैंपियन मनता है हुमन राइट्स का और वर्ड पीस का उनकी मुझे बेहिसी पर अफसोस भी होता है मातब दिल करता है उनकी अकल करें क्लिंटन से लेके बहुत सारे प्रेजिडेंट जो है भारत के दौरे पर आए डेड़ सो से दोसो किलोमेटर दूर धुआ उठता है जहां इंसानी गोश्ट जल रहे हैं जहां इंसानी ओरतों की इज़तें रूटी जा रही है जहां बच्चों को पैलेट गन्स के थरू अंदा किया जा रहा है उनको किसी को कुछ नदर नहीं आता है वो अंदे भी है वो बेरे भी है ये जो दोगलापन है अब दुनिया जितनी वाइबरेंट हो गई है जितना सोशल मीडिया वाइबरेंट है अब उन सब की ये बेहसी एक्सपोज हो रही है लोग उन्हें गालिया दे रहे है और जून जून ये मीडिया और ज्यादा ताक्तवर होता जाएगा अमरीका अपनी पालुसियों के बाइस दुनिया का बदनाम तरीन मुलक बनेगा इसमें अब ज़्यादा देर नहीं है अमरीकी शहरी वहाँ पर इस वक्त गर्मिन्ट के साथ क्या सुलूक कर रहे हैं ये तो सब के सामने है इसके लावा तो कोई आप्शन और बच्ती नहीं ना अमरीका के लिया आसे साथ अगर ज़ादे में अगर्यासमय ये पहली दफा है किसी अमरीकी सदर के मुनत्खब होने के बाद एक साल से ज्यादा का आर्सा गुदर गया है हर अमरीका के एक शहर में सेंकनों और हजारों की दछादार हो गोग मुंतिकल सदर के खिलाफ एजिटेशन कर रहे हैं आज़े साब ये मुझाहरे कहां तक पहुंचेंगे आगए ये देखी आप मुझाहरे तो शेयर अब को हलके पड़ गए है इसके टरंप के इंतखाब के फोरी बाद जिस तरह एजिटेशन शुरू हुई थी पूरी दुनिय में और पूर तशदद एजिटेशन ये पहली बार अमेरिका की तारीख में कमद कर पहली बार ऐसा देखने में कि किसी सदर के इलेक्शन पर उसकी अपनी कोव्म की तरफ से इतना सक्स रियाक्शन है आज़े सभी इसका भी जल्दी से जवाब दीजेगा कि दैशित गर्द मुल्की और कौमी मुफाद के तैट होती जिसके तैट वो ये हक रखता है कि वो पूरी दुनिया को तैस्थ नैस कर दे अपने मुफादात कुड़ा रख सकते हमें विए वैसे ही सोचना चाहिए वैसे भी करना चाहिए कि हमारी जो सलामती है हमारी जो खुदमकतारी है वो मुकदम है हमने इसको स्टेक भे नहीं नहीं हिसे रहा है ए कर भो ही उसको होता नजर आ रहा है जो वेठनम में हुआ था झब यह अपने ही झारू якम भाकित किमा आ जामम मिथा दे रहा हुए हैं इसको बरावन नजर आ और ये याद रखे हैं ये अफगान जो कबाईली है ना वो उस वेत नामी फाइटर से बहुत ज्यादा लिहाज करने वाला नहीं है ये बचके नहीं जाएंगे यहां से बेगोल ठीक है ये मर के निकलेंगे यहां से उन्हें ये मुसीबत नजर आ रही है कि हम कितनी लाइचा अब दिखाई नहीं है पाबंदी ये वहां से नाजाए ने पर खबर देने पर हमारा तो शहीद होता है हम पाधान नमा दे जनाजा अदा करते हैं और भी चीफ तक माँ जाता है वहां वारी कौम के लिए उन्हें उन्हें तो अपने बच्चों के लाशें चुपा लिए ज अफगानिस्तान में हुए क्यों हराम मौत मरक है सारे उन्हें हराम मौत नजर आ रही है अपनी इनको ठीक है बिल्कु लाइए जल्दी से मुझे पॉइंट चाहिए है इस पर इसकी बात है वहां से और मार खाएंगे और मरकें निकलेंगे वहां से और ये बिलीव हमारा है और ये पहली मरतबा है कि जिये किशु के ओपर चारों का किनसेंसिस है बमाए है हमारी ये इस पॉजिटिव मुझे पॉल्द करना है लोगों ने किस तरह से इस पर जो है वो रिस्पॉंड किया है पाकिस्तानी सिफारतकारों के खिलाफ अमरीकी फैसले किया हम अमेरिका न ने पाकिस्तानी सिफारतकारों की नकलो हरकत को महदूद कर दिया है 45 किलो मीटर की हुदूद के अंदर अंदर वो ट्रैवल कर सकते हैं और अगर उनने बाहर कहीं ट्रैवल करना है तो उसके लिए उनको परमिशन लेना पड़ेगी पाकिस्तान के तरफ से भी जवाबी पड़े अमल देने की पोजिशन में है बुखारी साब आपको क्या लगता है जी देखिए पहली बात तर्जमान की तरफ जो है इसकी एक पूरी हिस्ट्री है अगर वक्त होता है तो मैं जरूर बयान करता कि क्या लिस्ट ऑफ बिट्रेयल है कि अमरीका ने कहां कहां हमें ध कर नहीं है सेंकनों मिसाले में आपको दे सकता हूँ हमारी सिकसिषव हकुमतों तो ने अमरीका की खसीया-‌ाबर्दारी अनके खुशामद में इतना वक्त जाया कर दिया कि हम कहीं के नहीं रहे हैं हमें कहीं का छोड़ा नहीं है उनोंने लेकिन मुझे इस बात की खुशी है खाजा असर्फ जिसकी अब मेरे दिल में को बहुत ज़ादा इज़त नहीं जब से उनोंने मीडिया के बारे में बयान दिया है लेकिन उनोंने अमरीका में बैठके पहली दफ़ा तल्ख लेजे में गुफ्तू करके अमरीकन्स को ये बावर कराने के कोशिश की कि डोंट टेक अस एजी उसके बाद टरम्प इंजामिया ने जो हमें डुराने के लिए एकदामाद की है जिस तरह के उपर नीचे बयानात आए जिस तरह की उपर नीचे विजिटेशन आई इंडिया में वहां से बयानात जारी हुए इस सब ने फिर मजबूर कर दिया पाकिस्तान की हकूमत को कि आप भी एक टफ स्टेंड ले अब ये जो बात है ना कि जी उन्होंने हमारे डिप्लोमेट्स की 45 किलोमीटर के अंदर अंदर रिस्टिक्ट कर दी है तकासा जवाब अगले ही दिन उनको पाकिस्तान की तरफ से गिया है कि अमेरिका की वी जो डिप्लोमेट्स हैं वो 45 किलोमीटर के अंदर अंदर रहेंगे उसके बाहर नहीं जा सकते साथ ही वजाहत आगी है वहां से अमेरिकन से जएदा बुजदिल कौम पूरी दुनिया में कोई नहीं है इसलिए कि जिनका टोटल फेथ जो है वो अपने जहाजों पर अपने तेयारों पर अगर हम नहीं देंगे हमारी दास्ता तक भी नहोगी दास्तानों में मेरे ख्याल से ये अब जो पैंतरा हमने बदला है अल्ला करे कि हमारी हकूमत को हमारी लीडर्शिप को इसको पर ख़ड़ा रहने की जरूरत है आसे साथ आपको क्या लगता है कि अभी की सुरत इहाल के मताबक पाकिस्तान ने जिस तहां से आंकी दिखाई है और अगले ही लम्हे में अपना भी जाबता अफलाक सामने रख दिया है अमरीकी सिफारतकारों के लिए ठीक किया हम इस पॉजिशन में हैं अमरीका कोँ के दिखाने की अदेखिए मैं सलीम बुहारी साथ से सोफिस्ट मुत्तफिक हूँ हमारी तारीख कोई ऐसी नहीं है अमरीका के साथ तालुकात के हवाले से जिसे हम ताबनाक तारीख करें बहुत हजीम्ते उठाई हुई है हमने अमरीका का अलाई बनके लेकिन अब इस वक जो सिचुएशन पैदा हो रही है अब हमारी मजबूरी बन चुकी है स्टेंड लेना अमरीका के सामने क्यूंके इनफ इस इनफ वाली बात है और इसी तनाजर में अब टरम्प इंदामिया को बावर कराया जा रहा है पाकस्तान की तरफ से कि अब डू मोर नहीं होगा अब नो मोर है हमारी तरफ से और डू मोर अगर करने तो कहीं जादा करने पर नहीं बिलीफ करते हैं करण जौजफ को हम अभी भी रिस्पेक्टी दे रहे हैं आँ नहीं आप देखिए ये बजाहर आपको महसूस हो रहा है कि रिस्पेक्ट हो रही है लेकर जिसना सिर्ली मुखारी साथ ने पॉइंट ओर किया है कि पाकिस्तान ने भी वैसा ही स्टेप ले लिया है अमेरिका के स्वाद्धकारों के बारे में और ये कल खबर छब चुकी है नुवाइवक्त में ये खबर में निकाल पड़ी है ये दोतरफा पाबंदिया है महदूद करना एक्टिविटीज दोनों मुवाला कि स्वाद्धकारों की ये एक किसम का बड़ा ठोस मैसेज और मैं यहां यह कहना चाहता हूँ कि जिस तरह आप देखिए इंडिया के जो यहां हाई कमिशन आउफिस है वहां कोई साथ आठ उन्होंने कर्बोशन के साथी दैशेगर्द स्वार्धकारों के भेस में तैयनात की हुए थे जब ये पता चला उनकी हरकतों का तो पाकिस्तान ने उन्हें डिपोर्ट किया इसी तरह मैं समयता हूँ कि अमेरिका के अगर कोई स्वार्धकार ऐसी कारवाईयों में ऐसी हरकतों में जिस से पाकिस्तान के लिए को नेक नामी की बात नहीं होती अगर वो मलवस है मस्रूफ है तो उन्हें भी उसी तरह डिपोर्ट करना चाहिए जिस अब इंडिया के दैसे गर्दों को जो स्वार्धकारों के रूप नहीं जाते उन्हें डिपोर्ट किया गया था बिल्कुल ठीक पॉइंट आपका भी क्लियर है खारे साब आपको क्या लगता है कि हम लोग कहके पहले भी अगर अपनी तारीख उठाकर देखें कहते तो हम बहुत कुछ हैं उसकी इंप्लिमेंटेशन उसके कुछ अरसे के बाद वो कहीं पीछे रह जाती है तो अब की जूदा हकूमत जो है उसने अमरीका को खातरखा जवाब दिया है वरना माजी में तो हमारी तारीख ये है कि जब बडबीर के अड़े हमने दे दी है लेकिन जब अयूब खान ने किताब लिखी फ्रेंस नौट मास्टर्स तो उसकी सजा उसको ये दी गई कि उसके खिलाव कि उसको भी अमरीका ने सजा दी कि वो इसलामी ममाले को एक प्रेट फार्म पे खड़ा जाने की कोशिश जिस तरह अमरीका को पैदर पे जवाब दिये गए हैं तो ये मैं ये समझता हूँ कि हमें इसको एप्रिशेट करना चाहिए और और जी हमें करना चाहिए लेकिन खा करना चाहिए लेकिन अभी मेरे से पहले कैचुके हैं बुखारी साब ने भी का और आसी साब ने भी जिस तरह का आप देखे ना कि उन्होंने जो पेंटालिस किलो मेंटर की जो उन्होंने शर्त लगाई तो उसके जवाब में हमारे तरफ से भी तो ये फोरी तोर के ओपर अब देमल साहिरा ना और जैसे आसी साब में काया कि गंटा नी गुजरा था कि उन्होंने अपना फैसला जो तरदीद कर दी के यह भी पहले बादी कि अगर आम अपने पैरों पे खड़ा होंगे और जाना कि मुखारी साब को बहुत गुसा है ख्वाजा आसे पे लेकिन उ